नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Redmi के mobile charger को रिपेयर करना आपको सिखाने वाले हैं। और दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद Redmi का चार्जर नहीं, या किसी भी कंपनी का चार्जर होगा, आप उसे रिपेयर कर सकते हैं। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं इस चार्जर को चेक करके दिखा देता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे मैंने इसे लगा दिया। आप बोलेंगे यहाँ मैंने स्विच को ऑफ किया तो भाई ऑन कर देता हूँ, क्योंकि ये सीरीज बोर्ड है और मेन बोर्ड दोनों काम करता है। तो यहाँ पे मैं एक वायर को लगा देता हूँ और यहाँ एक मोबाइल को यहाँ लगा देता हूँ। देखिए यहाँ मैंने मोबाइल को लगाया और अभी हमारा एक काम नहीं कर रहा है, लेकिन हम इसे जैसे इधर उधर हिलाएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये चार्जिंग पकड़ लिया, फिर ये छोड़ दिया। मतलब ये पकड़ रहा है, छोड़ रहा है, ब्लिंकिंग करते रह रहा है। देखिए यहाँ पे ये अभी फिर छोड़ देगा, ये फिर छोड़ दिया। इस तरह से प्रॉब्लम कर रहा है और इसका जो परसेंटेज है हमारे मोबाइल का, वो परसेंटेज भी नहीं बढ़ रहा है। तो अब यहाँ मोबाइल और को मैं हटा देता हूँ और केवल चार्जर को यहाँ हम ले लेते हैं। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इस चार्जर को खोलने का कोई जगह कंपनी ने नहीं दिया है कि आप इसे खोल पाएँ। तो और चार्जर भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इतना अच्छा चार्जर आपको फिर मार्केट में नहीं मिलता है। तो इसे रिपेयर करना है। इसे रिपेयर करने का बस एक ही रास्ता है इसे खोलने का। यहाँ जो आप देख रहे हैं ये जो उस ऊपर का कैप दिया गया है, कैप और इस प्लास्टिक बॉडी के बीच में जो यहाँ गैप बीच में जो जगह है, बस इसे आप किसी इस तरह से आरी ब्लेड की मदद से उस बीच में इस यहाँ पे इसे आपको काटना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे बीच में इसको रगड़ के, मतलब इस आरी ब्लेड से आपको काट लेना है। तो आइए मैं फटाफट इसे काट लेता हूँ और फिर अंदर का फॉल्ट हम देखेंगे। तो भाई यहाँ पे ये खुल चुका है। देखिए इस तरह से आपको काटते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इतना नहीं काटना है कि आपके नीचे से प्लेट ये कट जाए। अब यहाँ कट जैसे ही काटेंगे आपका ये बाहर आ जाएगा। उसके बाद इस पीसीबी को आप बाहर निकाल, किसी भी प्लास की मदद से यहाँ खींचेंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। यहाँ प्लास की मदद से आप इसे बाहर निकाल सकते हैं। कोई साइड में पकड़ेंगे जहाँ पे कोई पार्ट न लगा हो, तो यहाँ तेज़ी से खींचना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये रोक रहा है, थोड़ा हम इसको भी साइड में कर लेते हैं किसी कटर की मदद से। तो दोस्तों ये प्लास्टिक इसी में लगा हुआ था ये, तो यहाँ पे मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। अब क्या करना है, इस प्लास्टिक को हमें हटाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ जो प्रॉब्लम इसका है ये पकड़ने का और छोड़ने का, ये पकड़ रहा है और छोड़ रहा है। तो अभी इस प्लास्टिक को निकालने के लिए इस प्लास्टिक को निकालने के लिए पीछे जो यहाँ ये चिपकाया गया है, यहाँ आप जैसे हटाएंगे उसके बाद इसे दबा देंगे तो ये प्लास्टिक आपका बाहर निकल आएगा इस तरह से। अब आपका पीसीबी दिखने लगा। तो सबसे पहला जो इस तरह का ब्लिंकिंग अगर आ रहा है कि आपका पकड़ रहा है छोड़ रहा है, तो इसका मतलब है आपका ये बोर्ड काम कर रहा है। यहाँ जो भी बोर्ड है ये आपका सारा सिस्टम काम कर रहा है। प्रॉब्लम कहाँ से है? आपके यूएसबी सॉकेट से। यहाँ देखिए, आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। यहाँ देखिए इसका जो यूएसबी सॉकेट है ये हिल रहा है। यूएसबी सॉकेट यहाँ हिल रहा है। होता क्या है कि यहाँ काफ़ी बार इसमें मतलब अपना डाटा केबल इन करते और निकालते, ये धीरे धीरे इसके सोल्डर जो होते हैं वो पकड़ अपना कमज़ोर कर देते हैं, जिसकी वजह से यूएसबी हमारा हिलने लगता है और फिर इसमें चार्जिंग और फिर छोड़ने का प्रॉब्लम आने लगता है। और यहाँ जो हमारी पिनें हैं इस चार्जर की, जो यहाँ यूएसबी की पिनें हैं, यहाँ सही से कनेक्टिविटी न होने के कारण यहाँ से वोल्टेज पूरा मोबाइल तक नहीं पहुँचता है, जिसके कारण हमारा मोबाइल चार्ज अच्छी तरह से नहीं होता है। अब आपको करना क्या है, यहाँ देखिए इसको बॉडी को यहाँ फिट करने के लिए यहाँ साइड साइड में दो पिनें होती हैं, यहाँ पे पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद जो यहाँ चार पिनें हैं, तो ये चार पिनों की नहीं, हमें इन दो पिनों की ज़रूरत है। जो साइड साइड की पिनें हैं, इन्हीं दो पिनों से हमारा जो चार्जिंग का वोल्टेज जाता है डाटा केबल में। तो क्या करना है, यहाँ पे हम दोनों पे अच्छी तरह से लगाएंगे पेस्ट, उसके बाद इसको अच्छी तरह से मतलब सोल्डिंग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सभी पिनों पे अच्छी तरह से पेस्ट को लगा लिया है। अब आपको क्या करना है, नीचे से हाथ से इस अपना यूएसबी सॉकेट को यहाँ दबाए रखना है। उसके बाद आप आयरन लेंगे और यहाँ जो इसकी पहले जो इसे रोकने के लिए जो पिनें होती हैं उन्हें सोल्ड करना है। देखिए इस तरह से अब वहाँ सोल्डर हमारा जो हो गया वो अच्छी तरह से इस यूएसबी सॉकेट को पकड़ लिया। देखिए यहाँ भी हम इस तरह से कर देंगे और ये सॉकेट हमारा अब हिलेगा नहीं। देखिए हिलना बंद हो गया। लेकिन अभी जो एक काम करना है आपको, वो जो इसकी जो पिनें हैं जहाँ से वोल्टेज डाटा केबल में जाता है, तो उस पिनों को हमें यहाँ से फिर से रीसोल्ड करना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे रीसोल्ड करना, अच्छी तरह से रीसोल्ड करेंगे और कोई भी दूसरा पिन यहाँ पे आपस में चिपके ना। अब देखिए बस इतना सा काम इसमें है। अब ये हमारा रीसोल्ड हो गया है। अभी हमारा यूएसबी सॉकेट जो है वो हिलना भी बंद हो गया। ये हमारा चार्जर बन के कंप्लीट हो चुका। होता क्या है, काफ़ी लोग इसे खोलना नहीं जानते हैं, खोल नहीं पाते हैं, जिसके कारण से इस चार्जर को फेंक देते हैं। लेकिन मैंने आपको इसे खोल के दिखाया है, जिससे आप किसी भी चार्जर को आराम से खोल के रिपेयर कर पाएँ। और एक चीज़ अभी अब जो आपका चार्जर है वो ब्रांडेड नहीं दिखेगा, क्योंकि यहाँ काफ़ी ज़्यादा कट हो गया है। तो अभी यहाँ जो लगा के आपको फिर इस ढक्कन को लगा के फेविक्विक लगाना पड़ेगा, जिससे आपका काम तो उतना ही करेगा, लेकिन अब दिखने में आपका जो वो आपका स्मार्ट नहीं लगेगा। अभी मैंने इसे इन कर दिया, देखिए अब हमारा ये फिट बैठ गया। और अभी हम फिर से इसे इसी तरह से चेक करते हैं, बाद में हम अपना पैक कर लेंगे। तो यहाँ मैंने सप्लाई इसे दे दिया है और फिर वही मोबाइल मैंने यूज किया, वही डाटा केबल है और यहाँ पे मैंने इसे लगा दिया है। अब हम इसके सॉकेट में अपना डाटा केबल लगाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये चार्ज मतलब प्रॉपर तरीके से चार्ज कर रहा है और यहाँ हिलाने डुलाने पर भी हमारा जो चार्जिंग वो छोड़ नहीं रहा है। तो दोस्तों इतने छोटे से फॉल्ट के कारण हमारा चार्जर जो है पकड़ छोड़ रहा था। तो आप इस तरह से इसे खोल के और इन तरह की तमाम प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पे हमारे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।